देखिएगा, जवाब दीजिएगा। Brain works in miraculous ways said by a student of class twelfth. बारहवीं कक्षा के एक बच्चे ने कहा कि जो दिमाग है वो अद्भुत तरीके से काम करता है, जो मस्तिष्क है हमारा। She said our right brain controls creativity and our left brain controls logical thinking, is she right? मतलब आ, ये बारहवीं की बच्ची कहती है कि उसने कहा कि हमारा दायां मस्तिष्क जो है यानी राइट ब्रेन वो रचनात्मकता यानी क्रिएटिविटी को नियंत्रित करता है और हमारा बायां ब्रेन यानी लेफ्ट ब्रेन से लॉजिक यानी तर्कात्मक जो चिंतन है वो जुड़ा हुआ है। क्या ये बच्ची सही है, बताइए। हाँ, सकलेन रिजा कह रहे हैं और टीचिंग मेथड इज अमेजिंग, धन्यवाद जी। देखिए बताइए, फटाफट से बताइए। यानी ब्रेन जो है दो हेमिस्फीयर में, दो गोलार्ध में बटा हुआ है, यही बात हम अभी कर रहे थे, लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन, ठीक है। अब लेफ्ट ब्रेन उन्होंने कहा है लॉजिक से जुड़ा हुआ है, यानी साइंस मैथमेटिक्स जब आप पढ़ रहे हैं तो आपके ब्रेन का, आपके दिमाग का, आपके मस्तिष्क का लेफ्ट हिस्सा यूज होता है। और जब आप राइट मतलब कोई भी काम क्रिएटिविटी का कर रहे हैं, चाहे वो आप ड्राइंग हो, पेंटिंग हो, म्यूजिक हो, वो आपका राइट ब्रेन वहां पे ज्यादा एक्टिव है, ठीक। तो आपका जो लेफ्ट हैंड है वो राइट ब्रेन से कनेक्टेड होता है और right brain sorry right hand left brain से, ठीक। तो आपको सिंपली देखना L for logic, L for language, जो लॉजिक और लैंग्वेज वो लेफ्ट ब्रेन से ही संबंधित है, भाषा भी लेफ्ट ब्रेन में ही आएगी, ठीक। तो ये रॉन्ग है बच्ची या सही कह रही है? कह रही है लेफ्ट ब्रेन लॉजिकल ब्रेन है, हाँ, और राइट ब्रेन क्रिएटिव है, सही है, सही तो कह रही है, she is absolutely correct, वह बिल्कुल सही है, ठीक। तो लैंग्वेज डेवलपमेंट लेफ्ट ब्रेन से, ये आपके कॉन्सेप्ट्स कितने बेहतर तरीके से डेवलप हुए हैं, इसलिए दो चार क्वेश्चन इस तरह के डलवाने जरूरी हैं जिसमें चाहे वो क्वेश्चन उस तरह से एग्जैक्टली पूछा जाए ना पूछा जाए, बट आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी वहां चेक हो जाए, ठीक। क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा, ये क्या कहता है, factors affecting development can be broadly classified into dash sub heads, मतलब विकास को प्रभावित करने वाले कारकों को व्यापक रूप से कितने उपशीर्षकों में वर्गीकृत किया जा सकता है, यानी कौन सी सब कैटेगरीज हैं। नहीं प्रीवियस ईयर नहीं है भाई, नए क्वेश्चन है ज्यादातर, ज्यादातर क्या सारे ही, कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो बिल्कुल बेस्ड हो प्रीवियस ईयर पे, ठीक। तो फैक्टर्स अफेक्टिंग विकास को प्रभावित करने वाले कारकों को व्यापक रूप से कितने उप, उपशीर्षकों में यानी सब टॉपिक्स में बांट सकते हो आप कि विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, बताओ एक बार। दो ही कारक हैं, या तो हेरिडिटी है या तो एनवायरमेंट है, तीसरा कुछ है ही नहीं, ठीक। तो दो ही बचते हैं टू कैटेगरीज में, या तो हेरिडिटी आपको प्रभावित करती है या एनवायरमेंट प्रभावित करता है, इन दोनों का प्रोडक्ट ही आप हैं। डेवलपमेंट क्या है, प्रोडक्ट है, गुणनफल है, आप कुछ भी नहीं है सिवाय अपनी हेरिडिटी और एनवायरमेंट के या फिर इन दोनों के प्रोडक्ट के, ये साथ में कैसे अन्योन्य क्रिया कर रहे हैं। जैसे आपका इंटेलिजेंस जो है वो ज्यादा प्रभावित है आपकी जेनेटिक्स से, आपकी हेरिडिटी से, आपकी आ, जो भी बायोलॉजिकल मेकअप है उससे। वहीं अगर आप बात कर रहे हैं न्यूट्रिशन आपको कैसा मिल रहा है, एजुकेशन कैसी मिल रही है, टीचिंग मेथड्स कैसे हैं आपके एनवायरमेंट में, पॉल्यूशन है कि नहीं है, ये सारी बातें एनवायरमेंटल फैक्टर में आ जाएंगी। दो ही चीजें, heredity and environment, development is the product of heredity and environment, यानी विकास आनुवंशिकता एवं वातावरण का गुणनफल है। ध्यान रखिएगा गुणनफल है। कुछ क्षेत्रों में हेरिडिटी ज्यादा प्रभावी हो जाती है, जैसे आपकी आंखों का रंग हेरिडिटी से निर्धारित हो रहा है टोटली। आप लेंस लगा के चेंज कर लें बात अलग है, खुद से चेंज नहीं हो सकता कि मम्मी ये वाली आंखें पसंद नहीं है चेंज कर दो, अब नहीं होंगी, मिल गया जो मिलना। तो, तो हेरिडिटी क्या है, स्टैटिक है, फिक्स्ड है, स्थिर है, बदल नहीं सकते आप ऐसे ही, बहुत जनरेशन में जाके चेंज होते हैं। अगर हम बात कर रहे हैं एनवायरमेंट की, तो एनवायरमेंट डायनामिक है, परिवर्तनशील है। आज आप गांव में रहते हैं, कल आप शहर में जा सकते हैं, वहां से अमेरिका जा सकते हैं, अमेरिका से गांव आ सकते हैं, जो भी आपका मन करे खेलते रह सकते हैं, यानी एनवायरमेंट चेंजेबल है, डायनामिक है। तो ये कई सारी बातें मैंने आपको यहाँ बताई। तो ये दो मुख्य रूप से दो बड़ी कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हैं, heredity and environment. Question number 18 देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन, फिर उसमें पर्सनल और एनवायरमेंटल फैक्टर्स आ जाएंगे, उस तरह से भी आप देख सकते हैं बच्चे की एज क्या है और किस एनवायरमेंट में रहता है ऑल। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, girl is very conscious about how she looks every time she is about to go out, she is in which stage of development. एक लड़की है जो हर बार बाहर जाने से पहले, यानी घर से बाहर जाने से पहले, ट्यूशन हो, स्कूल हो, कभी पार्टी में जाना हो, इस बात को लेके बहुत सचेत रहती है, चिंतित रहती है कि वह कैसी दिखती है, कैसे कपड़े पहने हैं, क्या हेयर स्टाइल रखा है, व्हाटएवर। ये विकास की किस अवस्था में है अश्विनी तिवारी, फटाफट से बताओ, नाम तो ले लिया, जवाब सही देना पड़ेगा। लेटर चाइल्डहुड में है क्या बच्ची, अडोलेसेंस में है क्या बच्ची, अडल्टहुड में है क्या बच्ची, या फिर अर्ली चाइल्डहुड में है। अर्ली चाइल्डहुड होता है 3 से 6 वर्ष के करीब, या 2 से 6 भी कई बार हम कह देते हैं। अडल्टहुड है आपका 18 प्लस, तो इसका तो गेम ही नहीं है पूरे पेपर में, आपके अडल्टहुड पे क्वेश्चन नहीं पूछता क्योंकि बच्चा स्कूल से बाहर जा चुका है, है ना। इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा भी 18 प्लस तो नहीं होगा, 18 से 18 तक ही होता है। अडोलेसेंस है 12 से 18 वर्ष, लेटर चाइल्डहुड है 6 से 12 वर्ष। अब 6 से 12 वर्ष में तो बच्चे बिल्कुल गैंगेज कहते हैं उसको, खेलते कूदते रहते हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता दिखते कैसे हैं वो। लेकिन हाँ, किशोरावस्था वो टाइम पीरियड है जहां पे बच्चा बहुत प्रभावित है, अपने लुक्स को लेके बहुत सचेत है, कॉन्शियस है, है ना। और एडोलेसेंट ईगोसेंट्रिज्म नाम की एक चीज होती है जो एडोलेसेंस में पाई जाती है, और उसमें दो चीजें होती हैं, अभी देखते हैं, समझते हैं दोनों ही चीजों को कि एडोलेसेंस यानी 12 से 18 वर्ष में जब बच्ची कॉन्शियस है अपने लुक्स को लेके, या बाहर जाने से पहले वो खुद को 4 बार देखती है, अगर एक पिंपल हो गया तो उसका पूरा ध्यान इस बात पर रहेगा कि शायद सब लोग मेरे ही बारे में बात कर रहे हैं या मेरी ड्रेस के बारे में बात हो रही है, शायद मैं आज अच्छी नहीं लग रही हूँ। तो एडोलेसेंट ईगोसेंट्रिज्म एक कॉन्सेप्ट है, इसकी बात पियाजे भी करते हैं। एडोलेसेंट ईगोसेंट्रिज्म यानी एक तो ईगोसेंट्रिज्म होता है 2 से 6 वर्ष में, जो आपका अर्ली चाइल्डहुड या प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं पियाजे की भाषा में, ठीक। ये कि बच्चा खुद पे ही सेंटर्ड है, उसको लगता है जो कार्टून मुझे पसंद है, जो चॉकलेट मुझे पसंद है, सबको पसंद होनी चाहिए, यानी वो दूसरे के पर्सपेक्टिव को नहीं देख पाता। ये है किशोरावस्था का की अहम केंद्रिता। किशोरावस्था की अहम केंद्रिता, इसमें दो चीजें होती हैं, किशोरावस्था अहम केंद्रिता, ईगोसेंट्रिज्म यानी सेल्फ सेंटर्ड है बच्चा। इसमें दो चीजें आती हैं, आप इसको आईपी से याद रख सकते हो। एक तो होती है इमेजिनरी ऑडियंस, यानी कल्पित दर्शक, यानी उसको लग रहा है हर कोई मुझे ही देख रहा है, जहां से मैं निकलती हूं बस ये कौन है जिसने पू को मुड़ के नहीं देखा। मूवी याद आ रही है, कभी खुशी कभी गम, है ना, वो जो करीना कपूर का कैरेक्टर है, तो एडोलेसेंस वाली ही एज है, एकदम कॉलेज में पहुंचे हैं या तो आप स्कूल में होते हैं, तो सारा ध्यान किस चीज पे है, एक इमेजिनरी ऑडियंस चल रही है दिमाग में कि सब, ये इमेजिनेशन है कि सबका ध्यान तुम पे ही है, ठीक है। तो एक पिंपल हो गया, चाहे पिंपल दिख भी नहीं रहा फिर भी आपको लग रहा है आज पिंपल हो रहा है, सब मेरे पिंपल के बारे में बात कर रहे होंगे, मेरी ये ड्रेस हल्की सी आ, इस पे कुछ गिर गया है तो सबका ध्यान इसी पे होगा, मेरे हेयर स्टाइल को देख के सब बातें कर रहे होंगे। तो ये टीन एज में होता है या बारह से अट्ठारह में होता है। तो इमेजिनरी ऑडियंस, कल्पित, कल्पित दर्शक जिसको हम कहते हैं, है ना। दूसरा इसमें आता है आपका पर्सनल फेबल। पर्सनल फेबल यानी खुद से ही स्वनिर्मित कहानियां आप कह लीजिए इनको। पर्सनल फेबल क्या है, उसने खुद को अपने आप में इतना यूनिक समझा हुआ है कि आज से पहले ना तो कोई मेरे जैसा हुआ है ना कभी हो पाएगा, और uh, मैं तो इतना यूनिक हूं या मैं मेरे को तो हार्म ही नहीं किया जा सकता। वो आ, कौन सा डायलॉग है वो अमरीश पुरी का, बहुत पुरानी जो मूवी होती है जिसमें सन्नी देओल हैं, है ना, वो कहते हैं कि ना दाएं से ना बाएं से मेरे को कोई कुछ नहीं कर सकता है, है ना। तो वो वैसा ही फील होता है इसको, एडोलेसेंट को, कि मैं तो बाइक मोड़ के भी घुमा दूं तो भी कुछ नहीं होगा, है ना, मेरे को तो चोट लगी नहीं सकती, झूले पे बैठे हैं सब मर जाएं चाहे मुझे कुछ नहीं होगा। तो उसको लगता है कि मैं पता नहीं क्या हूं, कि मुझे तो कुछ होगा ही नहीं। या वो अगर रिलेशनशिप में या प्यार मोहब्बत में पड़ता है तो उसको लगता है आज से पहले ना किसी को प्यार हुआ था ना हुआ है, ये मम्मी पापा ये दोस्त इनको कुछ नहीं पता, मुझे पता है कि ये इमोशन होता क्या है। तो उसको लगता है वो हर चीज यूनिक फील कर रहा है अपने आप, अपने बारे में, कि हर चीज पहली बार घट रही है दुनिया में। तो ये पर्सनल फेबल की स्थिति है जिसको वो स्वयं कल्पित अपनी ही स्वयं निर्मित कहानियों में रहता है, और इमेजिनरी ऑडियंस जो उसके दिमाग में चल रही है कि ऑडियंस है। तो ये दोनों ही पार्ट हैं किसके, एडोलेसेंट ईगोसेंट्रिज्म के, जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में आएगा पियाजे की, और वैसे देखेंगे तो एडोलेसेंस यानी बारह से अट्ठारह वर्ष में आएगा। बात है क्लियर? हाँ, मैं इतनी सुंदर हूं, मैं क्या करूं, एग्जैक्टली आलोक, वो इसी स्टेज की बात है, ठीक। तो वो सचेत है, अपने लुक्स को लेके बहुत कॉन्शियस है, और इस चक्कर में बहुत कलेश भी रहता है दिमाग में, क्योंकि बहुत ही कॉन्शियस रहेगा बच्चा हर चीज को लेकर के। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कहता है, a mother of a son claims that her son Ross has the highest language development and thinks that he is mature but he is not. Which stage is her son at? एक माँ का कहना है कि उसके बेटे रॉस की भाषा विकास सबसे उच्च स्तर पे, यानी बहुत अच्छा हो गया, एडवांस हो गया अगर मैं कहूं, और वह सोचता है कि वह परिपक्व है, लेकिन अभी उतना परिपक्व वो है नहीं। वह मतलब बच्चा सोच रहा है, ये जो रॉस है कि मैं बहुत परिपक्व हो गया हूं, बड़ा हो गया हूं, बट अभी वो सच में हुआ नहीं है। बताइए फटाफट से बताइए। हाँ बहुत बढ़िया, अलग अलग कमेंट कर रहे हैं सब। केवीएस की वैकेंसी कब आएगी? देखो आने को तो कभी आ जाए अभी, लेकिन टाइम इस साल के एंड तक मान के चलो, एंड आ ही गया वैसे। देखिएगा एमपी टेट की पीवाईक्यू की क्लास लेंगे यार, लेंगे। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर 19 का जवाब दो फटाफट से। सी ऑप्शन कह रहे हैं ज्यादातर लोग, समझते हैं कहानी क्या है। अब mother of a son claim कर रही हैं कि जो रॉस है उसका जो भाषा विकास है वो उच्च स्तर पे हो चुका है या डायनामिक, मतलब वो कहेंगे एडवांस लेवल पे हो चुका है, बट वो अभी उतना मैच्योर नहीं हुआ है। तो लैंग्वेज डेवलपमेंट हाँ एडवांस हो जाता है लेकिन मैच्योर नहीं हुआ, उसको लगता है कि वो मैच्योर है। जब इसको कहा जाता है, रॉस एक डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट हैं, ये रॉस यहाँ पे नाम ऐसे ही रखा गया बच्चे का ताकि आपको हिंट मिल जाए, ठीक। सूडो, अ, मैच्योरिटी की अवस्था कहते हैं इसको, सूडो मैच्योरिटी, यानी सूडो मैच्योरिटी बोले तो मिथ्या परिपक्वता। उसको लगता है, वो कौन सा डायलॉग है कि जग मिथ्या है, मतलब झूठ है, तो झूठी मैच्योरिटी है उसके दिमाग में, ठीक है। तो मिथ्या परिपक्वता यानी उसको लग रहा है वो बहुत परिपक्व हो गया कि हुआ नहीं है अभी, कि मैं तो अपने सारे काम खुद कर सकता हूं। तो ये 6 से 12 वर्ष है उत्तर बाल्यावस्था, जिसको सूडो मैच्योरिटी का काल कहते हैं। हाँ, लैंग्वेज डेवलपमेंट बहुत एडवांस हो जाता है यहाँ पे, काफी अच्छा भाषा विकास हो जाता है, वो अपनी बात को बहुत अच्छे से कहेगा, जोक्स को समझेगा, रिडल्स को, पन को, डबल मीनिंग, ये सारी चीजें, वो भाषा पे अच्छी पकड़ आ जाती है। लेकिन क्योंकि ये अभी हाईएस्ट कहना शायद यहाँ पे गलत होगा, बट ठीक है कहा जा सकता है, क्योंकि नेक्स्ट स्टेज में अपने आप को उस तरह से कह दिया है कि आ, आपका जो बच्चा है वो ठीक से मैच्योर नहीं हुआ है, ठीक। तो ये लेटर चाइल्डहुड 6 से 12 वर्ष सूडो मैच्योरिटी का काल है, रॉस नहीं कहा है, मिथ्या परिपक्वता, बच्चे को लगता है कि वो बहुत बड़ा हो गया जबकि हुआ नहीं है। क्वेश्चन नंबर 12, हाँ एमपी टेट का जल्दी ही करा देंगे, हो सकता है कल ही मैं एक मैराथन टाइप ले लूं एमपी टेट के लिए, और वो सीटेट के लिए भी इक्वली हेल्पफुल होगा क्योंकि सिलेबस ऑलमोस्ट सेम ही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा, बीसवां सवाल क्या कहता है भाई। Question number twenty, which of the following is an example of metacognition, यानी परासंज्ञान का उदाहरण कौन सा है। ये सीटेट में पूछा जाने लगा है जब से पेपर ऑनलाइन हुआ है, और एक बार और पूछा गया था 2018 में, मैं तब भी ये डिस्कस किया करती थी। मजे की बात यह कि सिलेबस में बाद में आया, पहले हम डिस्कस कर रहे थे। Which of the following is an example of metacognition, निम्नलिखित में से कौन सा परासंज्ञान का उदाहरण है। एक तो है कॉग्निशन, अभी आएंगे इस पे, कॉग्निशन और मेटाकॉग्निशन में क्या अंतर है इस पे चर्चा करेंगे, लिख लेते हैं फिर आप जवाब दीजिएगा। कॉग्निशन यानी संज्ञान जिसको हम कह रहे हैं, जिसपे कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे पियाजे और वाइगोत्स्की ने थियरी दी है, संज्ञान। और दूसरी तरफ है आपका मेटाकॉग्निशन, यानी कॉग्निशन के भी परे की बात हो रही है, मेटाकॉग्निशन, ठीक। मेटाकॉग्निशन यानी परासंज्ञान, संज्ञान के परे, परासंज्ञान। बात सही है नहीं? सही है, चलो आ जाओ। तो अब आपको जवाब देना है कि मेटाकॉग्निशन का उदाहरण कौन सा है। मेटाकॉग्निशन है बेसिकली, कॉग्निशन तो हो गया थिंकिंग, रीजनिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो भी काम दिमाग से कर रहे हो। कॉग्निशन के परे जाना मेटाकॉग्निशन है, यानी thinking about thinking, reasoning about reasoning, सोच पे भी सोच पा रहे हो, ये मेटाकॉग्निशन है, ठीक। ओवर थिंकिंग को नहीं कहते हैं मेटाकॉग्निशन, ठीक है। कभी कहो कि सोच पे सोचना तो ओवर थिंकिंग होती है, मैं तो खूब करता हूँ। मेटाकॉग्निशन में बेसिकली आपका रिफ्लेक्शन, प्लानिंग, ये सब चीजें लगती हैं, है ना। प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, ऑफ थॉट, दिमाग में जो विचार आपके चल रहे हैं उन पे थिंकिंग पे भी थिंकिंग कर पा रहे हैं, प्लानिंग कर पा रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर पा रहे हैं, विचारों को रिफ्लेक्ट कर पा रहे हैं, चिंतन मनन कर पा रहे हैं, है ना, कि सीटेट क्रैक करेंगे कैसे, इस पे आपने प्रॉपर एक प्लान बनाया हुआ है, सोच के भी सोचा हुआ है कि कहाँ गड़बड़ हो सकती है, किस सब्जेक्ट में कब तक मुझे जो है आपका ये कर लेना है, जिसको हम कह रहे हैं मॉक टेस्ट, कब तक सिलेबस खत्म कर लेना है, सारी बातें, और उस पर भी आपने और चार चीजें एक्स्ट्रा सोची हुई हैं, स्ट्रेटेजी भी आपके दिमाग में है। तो निम्नलिखित में से कौन सा परासंज्ञान का उदाहरण है? Writing an essay, reading encyclopedia. Encyclopedia में क्या है, वो आप सिंपल समझ लोगे मीनिंग क्या दिया हुआ है, जैसे डिक्शनरी पढ़ रहे हो एक तरह से। सेंडिंग रॉकेट्स टू स्पेस, अब रॉकेट भेजना जो है, मतलब सेंडिंग रॉकेट ये नहीं कहा है बनाना है, भेजना है, तो थिंकिंग प्रोसेस वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होगी, वो फॉलो हो जाएगी। शॉपिंग करना नहीं, इसमें कोई मेटाकॉग्निशन नहीं लग रहा। राइटिंग एन एसे जो है वो सही जवाब होगा यहाँ पे, निबंध लिखना, क्योंकि जब आप एक एसे लिख रहे हैं, मान लीजिए आप यूपीएससी की परीक्षा में बैठ रहे हैं, खुद से लिख रहे हैं, तो उसमें आपको प्लानिंग लगेगी, एक स्ट्रक्चर लगेगा, रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा थॉट पे, थिंकिंग अबाउट थिंकिंग होगी कि मान लीजिए किसी एक टॉपिक पे, एक मुद्दे पे एसे लिखना है, तो आपके उसमें क्या विचार है, मुद्दा क्या है, फैक्ट्स क्या है, तो बहुत कुछ आपको सोचना पड़ेगा। थिंकिंग अबाउट थिंकिंग या अवेयरनेस अबाउट अवेयरनेस, जागरूकता के प्रति भी जागरूक रहना पड़ेगा। तो निबंध में जो है यहाँ मेटाकॉग्निशन लगेगा, सिंपल बात। तो यहाँ एक बार और देख लेते हैं बेसिक चीजें, जैसे कॉग्निशन की जब हम बात कर रहे हैं तो थिंकिंग, तो बाकी प्रोसेसेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ कॉग्निशन का इस्तेमाल है कि आप दिमाग का इस्तेमाल तो कर रहे हैं भाई, चाहे शॉपिंग में भी हो सकता है आप कुछ चूज कर रहे हो, ये कलर नहीं वो कलर, दिमाग का इस्तेमाल तो कर रहे हैं, डिक्शनरी से भी मीनिंग देख रहे हैं, रॉकेट अगर आप भेजना भेज रहे हैं तो कुछ प्रोसेस होगा, दिमाग तो लग रहा है, thinking, reasoning, problem solving, decision making, ये सब लग रहा है जो कॉग्निशन है। लेकिन थिंकिंग अबाउट थिंकिंग यानी राइटिंग एन एसे, उसमें फिर आप एक लेवल और आगे जा रहे हैं। हालांकि ये जो ऑप्शन है इसको और करेक्ट करना चाहिए यहाँ पे, बट ठीक है क्योंकि बना नहीं रहे हैं रॉकेट, भेजने की बात हो रही है सिर्फ, तो आपका वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होगा वहां पे पहले से बना हुआ। राइटिंग एंड एसे में आप रिफ्लेक्ट करते हैं, थिंकिंग अबाउट थिंकिंग जो टॉपिक है उस पर सोच पे भी चार बार सोचते हैं, तो थिंकिंग हुआ यहाँ, रीजन करना, तर्क हुआ, ये सब दिमाग के काम है ना। Problem solving, imagination, problem solving, imagination, memory यानी चीज़ों को याद रखना, ये सब दिमाग में ही आते हैं। डिसीजन मेकिंग, कोई निर्णय लेना, जैसे रॉकेट भेजना है तो निर्णय तो लोगे ना, क्या स्टेप प्रोसेस क्या फॉलो करना है। लेकिन थिंकिंग, अब मेटा का मतलब ये बियॉन्ड, वो फेसबुक को भी मेटा बनाया ना इन्होंने, यानी बियॉन्ड, परे, संज्ञान के परे, यानी थिंकिंग के परे, thinking about thinking, awareness about awareness, beyond cognition, यानी beyond thinking, thinking beyond thinking. तो यहां पे आपका रिफ्लेक्शन हो गया चीजों पे, यानी प्रकाश डाल पाना, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, मैनेजिंग, ये सब इसमें आ जाएगा मेटाकॉग्निशन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जहां पे भी थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा दिमाग का यूज हो रहा है तो वहां मेटाकॉग्निशन, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, इन सब में, स्ट्रेटेजाइजिंग, इन सब में लगेगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा और जवाब दीजिएगा फटाफट से। बताइए क्वेश्चन नंबर 21, जवाब दीजिएगा। Which one of the following statements is true about the role of heredity and environment, यानी आनुवांशिकता और वातावरण के बारे में कौन सी एक बात सही है। एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से भी आना ही आना है, निश्चित है। ठीक, फटाफट से बताइएगा। असर्शन और रीजनिंग के क्वेश्चंस भी हैं, लास्ट में डाले हैं, हर सेशन में लास्ट में होते ही हैं। Which one of the following statements is true about the role of heredity and environment, आनुवांशिकता आपके जेनेटिक्स और आपकी बायोलॉजी जिसको हम कह रहे हैं और एनवायरमेंट वातावरण का के बारे में कौन सी बात सही है। पहला ऑप्शन है certain aspects of development are influenced more by heredity and others more by the environment, यानी विकास के कुछ पहलू आनुवांशिकता से अधिक प्रभावित होते हैं, वहीं अन्य कुछ पहलू हैं जो वातावरण से। जैसे एजुकेशन किस तरह की मिल रही है वो वातावरण से निर्धारित होगी, लेकिन बुद्धि का स्तर या फिर अगर हम बात कर रहे हैं आपकी आंखों का रंग, आपका बॉडी स्ट्रक्चर, आपका बालों का टाइप, वो सब आपकी हेरिडिटी निर्धारित करती है ज्यादा हद तक। तो कुछ एस्पेक्ट में हेरिडिटी का रोल जाता है, दूसरे में एनवायरमेंट का। न्यूट्रिशन कैसा मिल रहा है, एजुकेशन कैसी मिल रही है, वो सब एनवायरमेंट में आएगा। तो कहीं पे एनवायरमेंट ज्यादा प्रभावी होता है, कहीं पे हेरिडिटी, ये बात सही है, फिर भी हमें पढ़ना पड़ेगा बाकी ऑप्शंस को। A child's ability to learn and perform is completely decided by the genes, कि यानी जो सीखने की क्षमता है और परफॉर्म करने की क्षमता है वो टोटली जीन्स से ही निर्धारित होती है। तो फिर तो हेरिडिटी का रोल ही नहीं बचा, फिर हम एजुकेशन क्यों दे रहे हैं? अगर परफॉर्म करने की या सीखने की जो सारी एबिलिटी है वो सिर्फ और सिर्फ हेरिडिटी ही निर्धारित कर दे रही है, तो फिर तो हम पढ़ा क्यों रहे हैं बच्चे को, कुछ ना कराएं फिर तो हम। Good care and a nutritious diet can fight off any disorder, यानी अच्छा ध्यान रखा जाए, अच्छी डाइट दी जाए, कोई भी बीमारी दूर हो जाएगी। नहीं, कुछ डिसऑर्डर्स हैं जो दूर नहीं होंगे अच्छी डाइट से, हेरिडेटरी हो सकते हैं, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं। द एनवायरमेंट या डाउन सिंड्रोम है किसी को तो ऐसा थोड़ी अच्छी डाइट से खत्म हो जाएगा, डिसलेक्सिया हो गया तो अच्छी डाइट से खत्म हो जाएगा, खत्म नहीं होता, वो मैनेजेबल है। द एनवायरमेंट प्लेज अस, हो क्या गया वो तो न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है, तो डेवलपमेंट के समय ही प्रकट हो जाती हैं जो चीजें, वो फिर बाद में बहुत सारे तरीके से ठीक नहीं होती, ज्यादातर जो भी डिसऑर्डर्स हैं। The environment plays a significant role only in the child's language development, ऐसा नहीं है कि वातावरण का प्रभाव सिर्फ भाषा विकास में है, सामाजिक विकास में भी है, नैतिक विकास में भी है, इवन लगभग सभी विकास में एनवायरमेंट का प्रभाव पड़ता ही है, तो ये कहना तो गलत होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन ही सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड देखिएगा, एक आसान सा सवाल है, बहुत बार पूछा जा चुका है अलग अलग तरह से। Kritika who does not talk much at home talks a lot at school, it shows that. मतलब ये बहुत बार, ये वाला तो नहीं, मैं दूसरा क्वेश्चन समझ रही थी, लेकिन हाँ ये भी दो तीन बार पूछा जा चुका है टोटल। तो she doesn't like her home at, मतलब कृतिका एक बच्ची है जो घर पे तो ज्यादा बात नहीं करती लेकिन स्कूल जाके बहुत बातें करती है। इसका कारण क्या हो सकता है कि बच्ची घर पे बात नहीं कर रही या स्कूल में बात नहीं करती, घर पे बात करती है, घर पे बात करती है, स्कूल में नहीं करती, दोनों में से कुछ भी है अगर, तो सिंपल बात है, पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं फिर बताऊंगी। She doesn't like her home at all, हो सकता है उसे अपना घर बिल्कुल पसंद ना हो, हमें कैसे पता भाई पसंद है कि नहीं है। फिर आएंगे her thoughts get acknowledged at school, यानी उसके विचारों को स्कूल में स्वीकृति मिलती है, यानी उसके विचारों को एक्सेप्टेंस मिलती है।
स्वीकार किए जाते हैं उसके विचार स्कूल में, यानी उसके जो दोस्त हैं उसकी बात को सुनते हैं, हो सकता है माँ बाप ना सुनते हों, या जो एनवायरमेंट घर पे हो वहां पे उसकी बात को ना सुना जाता हो। The school provides opportunities to children to talk a lot. बच्चा, स्कूल बच्चों को बहुत सारी बात करने का अवसर देता है, ये जरूरी नहीं है, बट क्योंकि एक स्पेसिफिक बच्चे के बारे में, ये सारे बच्चों के बारे में होता है तो हम मान लेते हैं। Teachers demand that children should talk a lot at school, ऐसा कहीं नहीं है कि बहुत टीचर ये कहते हैं डिमांड है टीचर की बच्चों को ज्यादा बोलना ही पड़ेगा, नहीं, ये सिंपल है कि बच्चे के जो थॉट्स हैं, जो उसके विचार हैं, उसको स्कूल में सुना जाता है, उसके दोस्त या स्कूल में जो माहौल है वो उसको स्वीकार्यता देता है, स्वीकृति देता है। वहीं घर पे हो सकता है उसको डांटा जाता हो या उसकी बात को सुना ही ना जाता हो, तो इसलिए वो एक्सप्रेस ना करे। अगर उल्टा भी जवाब होगा, इसका उल्टा भी सवाल होगा कि वो स्कूल में तो बोलती नहीं है बच्ची, घर में बोलती है, क्योंकि वो घर में कंफर्टेबल है, स्कूल में नहीं होगी, तो दोनों में ही बात बराबर हो जाएगी। तो बच्चे के इमोशनली उसको सेफ महसूस हो रहा है कहाँ, स्कूल में, यहाँ पे। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं, सेकेंड ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर 23। आपके साथ भी ऐसे ही होगा, वो रिश्तेदार जो आपको अच्छे लगते होंगे उनसे आप खूब बातें करते होंगे, जो नहीं पसंद होंगे आप चुप बैठे रहते होंगे, बुत बने, या फिर मिलते ही नहीं होंगे। Question number 23, A 6-year-old girl shows exceptional sporting ability. Both of her parents are sports persons. Sends her for, हाँ ये वाला क्वेश्चन जिसकी मैं बात कर रही थी कई बार आया, आ चुका है। यानी एक बच्ची है 6 साल की जिसके एक्सेप्शनल स्पोर्टिंग एबिलिटी, यानी वो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छी क्षमता दिखाती है बाकी बच्चों के मुकाबले, बहुत ही अच्छा कर रही है किसी के स्पोर्ट में। Both of her parents are sports persons, यानी दोनों ही जो माँ बाप हैं वो स्पोर्ट्स पर्सन रह चुके हैं और उसको कोचिंग के लिए भी भेजते हैं ट्रेनर के पास, and trains her on weekends. Her capabilities are most likely to be the result of an interaction between, यानी ये जो क्षमता है बच्ची की कि वो बहुत अच्छा कर पा रही है स्पोर्ट्स में क्योंकि उसको ट्रेनिंग भी मिल रही है और हेरिडिटी जेनेटिक्स भी, उसके माँ बाप भी जो हैं वो स्पोर्ट्स पर्सन रहे हैं, तो हेरिडिटी से भी उसको अच्छी क्षमता मिली है स्पोर्ट्स के लिए, फिजिकल एबिलिटी ज्यादा है और एनवायरमेंट में ट्रेनिंग भी उतनी अच्छी मिल रही है। तो ये हेरिडिटी एंड एनवायरमेंट का मामला है, हेल्थ और ट्रेनिंग का नहीं। हेल्थ और ट्रेनिंग तो दोनों ही एनवायरमेंट में आ जाएंगे ना, जेनेटिक्स का भी तो यहाँ रोल है, heredity and environment. Third option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 24 पर। ये क्या कहता है भाई, क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, ये कहता है environmental factors that shape development include all of the following except. देखो एक्सेप्ट लिखा हो, नॉट लिखा हो, लीस्ट लिखा हो, तो थोड़ा सा ध्यान से सवाल को करना होता है क्योंकि कई बार गड़बड़ हो जाती है, जल्दबाजी में हम गलत को सही मान लेते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन क्या कहता है, विकास को आकार देने वाले पर्यावरणीय कारकों में निम्नलिखित सभी शामिल हैं सिवाय। देखिए पर्यावरणीय कारक देखने हैं, एनवायरमेंटल फैक्टर्स, हेरिडिटी वाले नहीं, ठीक। तो कौन सा हेरिडिटी मतलब कौन सा एनवायरमेंट का फैक्टर नहीं है, एक्सेप्ट लिखा हुआ है ना सिवाय, तो इसका मतलब है नॉट. क्वालिटी ऑफ लर्निंग, भाई सीखने की गुणवत्ता तो एनवायरमेंट से ही आएगी, किस तरह के टीचिंग मेथड्स हैं, कैसा माहौल है, वो सब, ये तो एनवायरमेंटल फैक्टर है। हमको वो चाहिए जो एनवायरमेंट का फैक्टर ना हो। इंटेलिजेंस, हाँ इंटेलिजेंस जो है बुद्धि, वो ज्यादा प्रभावित होती है आपकी हेरिडिटी से, है ना, ज्यादातर लोग ये मानते हैं। न्यूट्रिशन यानी पोषण, सॉरी, पोषण कैसा मिला है आपको, ये एनवायरमेंट का रोल है। खाना किस क्वालिटी का मिलता है, किस संस्कृति में आप हैं, वो भी एनवायरमेंट का ही हिस्सा है। लेकिन बुद्धिमत्ता जो है वो ज्यादा प्रभावित आपकी हेरिडिटी से होती है, तो ये एनवायरमेंट से उतनी प्रभावित नहीं है। हालांकि एनवायरमेंट का बहुत रोल है, इवन आपके आईक्यू स्कोर्स में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, एक दो पॉइंट तीन पॉइंट तक भी बढ़ जाते हैं अगर आ, सही एनवायरमेंट हो लॉन्ग रन में। तो बुद्धिमत्ता जो है वो आपकी हेरिडिटी से संबंधित है, ना कि एनवायरमेंट से। ज्यादा प्रभाव जो है हेरिडिटी का पड़ता है आपके आईक्यू एंड ऑल पे। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, gang age is associated to dash age group and delayed development is associated to dash. बताइएगा समूह अवस्था अवस्था का संबंध किससे है? गैंग मतलब ग्रुप में रहता है बच्चा, इस उम्र में ग्रुप में खेलना पसंद करेगा, चाहे वो स्कूल हो, आपका आस पड़ोस में खेलना हो, है ना, गली मोहल्ले में खेलना हो, पार्क में खेलना हो, ग्रुप बना के बच्चे खेलते हैं इस उम्र में। तो गैंग एज कौन सी एज को कहते हैं, ये तो आपको पता ही है, जिसको हम लेटर चाइल्डहुड भी कह देते हैं, कई लोग मिडल चाइल्डहुड भी कह सकते हैं, उत्तर बाल्यावस्था, है ना, छह से बारह वर्ष जनरली जो एक टाइम पीरियड है वो इसमें आएगा। हमें छह से बारह तो कहीं दिख नहीं रहा, ये तो थ्री टू सिक्स आपका हो गया early childhood, eight to ten years दिख रहा है या तो sixteen to nineteen, sixteen to nineteen का तो कोई हिसाब बनता नहीं है, तो ये तो कॉमन सेंस है कि ऑप्शन ही हमारे पास सेकंड बचा। दिखाना कितने लोग दे रहे हैं सेकंड ऑप्शन, बहुत बढ़िया, 78% लोग। मतलब इसमें क्या कंफ्यूजन है आपको कि आप बाकी के जो है 22% लोग सही जवाब नहीं दे पा रहे हैं, क्यों आखिर बताइए। Eight to ten years and socialisation, ये सोशलाइजेशन की वजह से आप जो है कंफ्यूज हो रहे होंगे, अभी चर्चा करेंगे उस पर। देखो इसमें तो ऑप्शन कोई और बचा ही नहीं ना, एमसीक्यू में एक ही तो फायदा है कि ऑप्शन कोई एक ही सही होगा, तो बाकी के तीन तो वैसे ही गलत हो जा रहे हैं क्योंकि गैंगेज में फिट ही नहीं हो रहे। तो अगर मिडिल चाइल्डहुड उठा के देख लें उसी में से, तो वो आठ से दस, छह से बारह के बीच में ही आता है ना, तो वो तो हो गया सही, कोई और आता ही नहीं है यहाँ पे। अब बात आती है कि age group and delayed development is associated to what, socialisation, समाजीकरण, कि समाजीकरण का विकास अभी हो रहा होता है, लेकिन और अगर ये ग्रुप में वो प्रॉपर नहीं खेलेगा तो समाजीकरण डिले ही होगा। तो second option is the right answer over here. कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है, कोई आसपास भी नहीं है जिसको लेकर के हम परेशान हो। क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा, भूख लगी बहुत तेज। देखो क्वेश्चन नंबर 26 फटाफट से बताओ, तीन चार सवाल और हैं हमारे। अजर्शन यानी कथन यानी अभिकथन, क्या कहता है भाई ये? Emotional development is not as important as physical development in early childhood, यानी दो से छह वर्ष की अवस्था में बच्चे का सांवेगिक विकास उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना उसका शारीरिक विकास है। तो अगर यही वो टाइम है जहां अगर बच्चे के साथ सेक्सुअल अब्यूज, फिजिकल अब्यूज, बहुत मारा पीटना, घर में लड़ाइयां, अगर इस तरह का खराब माहौल इमोशनली वो देखेगा तो गड़बड़ हो जाएगी। क्या इमोशंस गड़बड़ हो जाएंगे। ये फिजिकल अब्यूज में भी अगर मारपीट हो रही है उसके साथ तो इमोशनल इमोशंस तो उसके अफेक्ट होंगे ही ना। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि इमोशनल डेवलपमेंट अफेक्ट ही नहीं होता, या इंपॉर्टेंट ही नहीं है, फिजिकल डेवलपमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है अर्ली चाइल्डहुड में, ये कहना गलत होगा। ठीक, तो ये तो बात फॉल्स हो गई। ठीक, रीजन क्या है इसका? Physical development is more visible and measurable than emotional development, यानी शारीरिक विकास भावात्मक विकास की तुलना में अधिक स्पष्ट और मापनीय है कि फिजिकल डेवलपमेंट को हम ज्यादा अच्छे से मेजर कर सकते हैं इमोशनल डेवलपमेंट के। ये बात सही है कि आप इमोशनली कितना खराब महसूस कर रहे हैं इसको मेजर कर पाना, माप पाना किसी भी मेजरिंग यूनिट में उतना आसान नहीं है जितना शरीर, शारीरिक विकास को मापना आसान है कि आपकी हाइट इतनी बढ़ गई, वेट उतना बढ़ गया, शेप, साइज, वो सब आप माप सकते हैं आसानी से। तो रीजन तो सही है बट uh, मतलब R is true but A is not true, A is false but R is true. Fourth option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 27 पे। अब असर्शन रीजनिंग के तीन चार सवाल हैं क्योंकि ये करना भी जरूरी है, पेपर में पूछे ही जाते हैं, किसी भी टॉपिक से आ सकते हैं। और कथन क्या है, social development during childhood is crucial for building communication skills, यानी बचपन में या बाल्यावस्था के दौरान सामाजिक विकास संचार कौशल विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण है, यानी कम्युनिकेशन डेवलप करने के लिए सोशल डेवलपमेंट महत्वपूर्ण है कि बच्चा सोशल डेवलपमेंट क्या, समाज में कैसे रहते हैं, बच्चा ग्रुप में रहे, स्कूल जा रहा है, चार लोगों से मिल रहा है, ये सब सोशल डेवलपमेंट का पार्ट है। तो बात तो सही है, और जब वो लोगों से मिलेगा तो बातचीत भी सीखेगा, कम्युनिकेशन भी बेटर होगी। रीजन क्या है इसका, children learn language by observing and imitating adults, यानी बच्चे वयस्कों को देखकर और अनुकरण करके भाषा सीखते हैं। ये बात भी सही है, स्किनर ये बात कहते हैं कि बच्चे जो है वो नकल करके या ऑब्जर्व करके वो सीख रहे हैं भाषा। जैसे वो कार्टून को कोई देख रहे हैं, कोई डोरेमोन देख रहा है, कोई शिनचैन देख रहा है, या फिर आसपास अपने माँ बाप को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को बात करते हुए देख रहा है, तो वो भाषा सीखता है। ये बात एकदम सही है, कोई गलत बात ये है नहीं। पूछा क्या था, बचपन के दौरान सामाजिक विकास संचार कौशल विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण है। हाँ ठीक है, सोशल डेवलपमेंट महत्वपूर्ण होता है कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए भी, सही है। बच्चे वयस्कों को देखकर और अनुकरण करके भाषा सीखते हैं, ये बात भी सही है। और इसी के बारे में लगभग बात हो रही है कि कम्युनिकेशन बेटर हो रहा है सोशल डेवलपमेंट के बारे में ही, तो लैंग्वेज के बारे में घुमा फिरा के बात हो रही है। तो ए एन आर आर सही है, R is the correct explanation, चले जाएंगे इसके साथ। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कहता है भाई, Adolescents often experience mood swings due to hormonal changes, यानी ये जो 12 से 18 का समय जिसको स्ट्रेस एंड स्टॉर्म का पीरियड कह रहे हैं हम, तनाव एवं तूफान की अवस्था कहते हैं स्टैनली हॉल। बहुत सारे हार्मोनल, हार्मोनल, फिजिकल, साइकोलॉजिकल, दुनिया जहान के चेंजेस जो है एडोलेसेंट्स में हो रहे होते हैं हर प्रकार के। बात सही है। तो मूड स्विंग्स होंगे बच्चे में कि आज वो दो मिनट बहुत अच्छा महसूस कर रहा है, कई बार खराब भी करेगा, या तो बहुत एकदम एक्सट्रीम्स में रहता है इमोशंस के, या तो बहुत अच्छा महसूस कर रहा है एकदम खराब, ठीक। ये बात सही है एडोलेसेंस के बारे में, सही है भाई। रीजन क्या है इसका, hormonal fluctuations during puberty can impact the nervous system. ये जो हार्मोनल चेंजेस की वजह से मूड स्विंग हो रहे हैं, बात सही है। ये जो किशोरावस्था का काल है इसके दौरान हार्मोनल उतार चढ़ाव तंत्रिका तंत्र को भी प्रभावित कर सकते हैं, ये बात भी एकदम सही है। अगर बहुत ज्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं तो आपका ब्रेन फंक्शनिंग से लेकर के बहुत सारे एस्पेक्ट आपके डेवलपमेंट के वो प्रभावित होंगे। दोनों ही बातें सही हैं, तो first option is the right answer. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 29 देखिएगा और बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 29 क्या कहता है भाई, अभिकथन है या असर्शन है, क्या कहता है, cognitive development is only influenced by a child's environment, यानी संज्ञानात्मक विकास केवल बच्चे के वातावरण से प्रभावित होता है, यानी दिमाग का विकास सिर्फ और सिर्फ एनवायरमेंट से प्रभावित होता है। अभी तो हम बात कर रहे थे दिमाग के विकास पे ज्यादा प्रभाव किसका है? हेरिडिटी का है। तो सिर्फ कह दिया ओनली नहीं लगा सकते आप, ओनली थोड़ा नेगेटिव हो जाता है। हेरिडिटी का भी प्रभाव है, एनवायरमेंट का भी प्रभाव है। ऐसा नहीं, अगर ऐसा नहीं होगा दिमाग का विकास एनवायरमेंट से बिल्कुल प्रभावित नहीं होता तो हम स्कूल क्यों भेजते बच्चे को, है ना? फिर तो समझ तो विकसित हो ही नहीं सकती क्योंकि मिल गई जो मिलनी थी। तो ये कहना गलत हो जाएगा, फॉल्स। रीजन क्या है इसका? Interaction with parents, teachers and peers helps shape a child's thinking abilities. भाई जिन लोगों से आप मिलते हैं, माता पिता, दोस्त, यार, टीचर्स, जो किताबें आप पढ़ रहे हैं, इन सबसे आपकी समझ विकसित होती है, ये बात तो सही है। लेकिन ये तो कह रहे हैं कि ये तो एनवायरमेंट का इसमें रोल ही नहीं है, सिर्फ only influenced by a child's environment, सिर्फ एनवायरमेंट से प्रभावित होगा, तो सिर्फ तो नहीं होगा, उसमें हेरिडिटी का भी रोल है। तो रीजन सही है बट ए गलत है, A is false, R is true. Fourth option के साथ हम यहाँ जा रहे हैं, आगे बढ़ेंगे। लास्ट दो सवाल हैं, इकतीस सवाल आज टोटल हैं आपके। क्वेश्चन नंबर थर्टीएथ देखिएगा, physical activity is essential for the healthy growth of bones and muscles in children. यानी शारीरिक गतिविधि जो है वो महत्वपूर्ण है बच्चे की हड्डियों और मांसपेशियों के विकास के लिए। यानी जब बच्चे को हम खेल में कोई, अब वो चाहे खो खो खेल रहा है, बैडमिंटन खेल रहा है, या फिर ग्रुप में कोई भी दौड़ भाग कर रहा है, तो जो भी फिजिकल एबिलिटी है या फिजिकल एक्टिविटी है वो उसके बोन्स और मसल्स के लिए महत्वपूर्ण होती है। ये बात सही है, ट्रू है, ठीक है ना। रीजन की अगर हम बात करें, इसका कारण क्या है? Physical activity increases the production of growth hormone in the body. ये भी ट्रू है कि बेहतर ग्रोथ हार्मोन जो है विकसित होंगे यदि फिजिकल एबिलिटी करता है बच्चा। तो both A and R are true and R is the correct explanation. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आज के लिए आखिरी सवाल है ये, देखिएगा और बताइएगा, फटाफट से आंसर कीजिएगा। लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए। कल कोशिश करेंगे कि एमपी टेट की मैराथन करें, यानी प्रीवियस ईयर अच्छे से, और वो सीटेट वालों के लिए भी बिल्कुल हेल्पफुल रहेंगे। पेमेंट रह गया, अब क्या करेक्ट, क्या अभी भी करेक्शन के टाइम कर सकते हैं? हाँ अभी तो टाइम होगा ना, पच्चीस तक करेक्शन है। देखना क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखना, लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। Emotional support from parents does not significantly impact a child's mental development. यानी बच्चे को यदि पेरेंट्स से, उसके माँ बाप से इमोशनल सपोर्ट मिल रहा है, उसको लव्ड महसूस होता है, उसको एक्सेप्टेड महसूस होता है, सेफ महसूस होता है कि माँ बाप उसको प्यार करते हैं, वो बिलोंग्ड महसूस करता है, तो ये चीज बच्चे के मानसिक विकास पे कोई प्रभाव नहीं लाएगी, ये कहना गलत होगा, क्योंकि फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल विकास के सभी प्रकार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यदि इमोशनल डेवलपमेंट अच्छा है तो कॉग्निशन पे भी प्रभाव पड़ेगा, फिजिकल डेवलपमेंट अच्छा है तो दिमाग पे भी प्रभाव पड़ेगा, तो सब एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। नॉट, तो ये तो गलत होगा कि प्रभावित ही नहीं करेंगे, क्योंकि विकास के सभी प्रकार आपस में जुड़े हुए हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। मन में दुख होता है तो शरीर पे भी प्रभाव पड़ता है, और शरीर अगर ठीक से काम ना करे तो मन पे भी प्रभाव पड़ेगा। रीजन क्या है? Mental development is primarily dependent on genetic factors. वो बात आपकी सही है, लेकिन इमोशनल, ये विकास के चारों प्रकार जुड़े भी तो हुए हैं, इसको इग्नोर थोड़ी कर सकते हैं। तो ए तो जो है फॉल्स है, आर सही है कि हाँ मानसिक विकास जो है मुख्य रूप से आपकी आनुवंशिकता पे, जेनेटिक्स पे ही आपका इंटेलिजेंस जो है ज्यादा प्रभावित होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी विकास के प्रकार, प्रकारों से जुड़ा नहीं है और एनवायरमेंट का कोई रोल नहीं है। एनवायरमेंट का भी रोल तो है ना दिमाग के विकास पे भी या इंटेलिजेंस पे भी, ठीक।